हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हो, आपके answer key आने के बाद आपको बड़ा ही दोस्तों क्या हुआ है, उसके बाद आपको result, उसके बाद आपकी काउंसलिंग देखने को मिल सकती है। अब मैं आपको दोस्तों आज बताने वाला हूं कि आपके BONUS MARKS CONFIRM हुए हैं या नहीं हुए हैं, एक बड़ी अपडेट क्या है NTA के द्वारा। अब जो इतने सारे दोस्तों कैसे आप इसको क्या ऑब्जेक्शन लगा सकते हो answer key पे इन क्वेश्चनों पर कि आपको जो है BONUS MARKS आपकी झोली में गिर जाएं। अब दोस्तों आपको सबसे पहले बता दिया जाए कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जो फ्रेंड चैनल को नहीं देख रहे हो, ताकि आपको नई नई इन्फॉर्मेशन NEET result से जुड़ी और दोस्तों आपकी काउंसलिंग से जुड़ी, उसके बाद लास्ट राउंड तक का साथ हम आपको देने वाले हैं, बताने वाले हैं कि कब आपकी registration फ़ीस भरी जाएगी, कब दोस्तों आपकी कट ऑफ क्या जाने वाली है, कौन-कौन से ऐसे कॉलेजेस हैं जहां पर आप ऐसे एडमिशन ले सकते हो इस नंबरों पर। तो सभी बातों की जानकारी दोस्तों चैनल पर दी जाती है। अब आपको पहले क्वेश्चन दिखा देता हूँ वो पाँच छः, और उसके बाद आपको बताते हैं इंपॉर्टेंट बातें। अब दोस्तों आप सभी को पता है कि ये जो आपके बायो के क्वेश्चन हैं इनमें भी बिल्कुल गड़बड़ी है, यहाँ पर इसका answer थ्री में, और दोस्तों उसके बाद जो दूसरा क्वेश्चन है ये find the A M F of the cell, इसमें भी बिल्कुल सर गड़बड़ी है। उसके बाद दोस्तों जो आपका वन टू मोनोक्रोमेटिक लाइट वाला है, फ्रीक्वेंसी वाला, इसमें भी बिल्कुल गड़बड़ी है। और उसके बाद रीड द फॉलोइंग स्टेटमेंट, ये जो वेस्कुलर मंडल वाला है इसमें जो है NTA बिल्कुल भी आपको नंबर नहीं देने वाला है। और which of the following statement are true, ये भी दोस्तों इसमें भी आपको क्या है दोस्तों दिक्कत है। अब दोस्तों अगर हम बात करें एक ये दोस्तों ये भी है बायो का क्वेश्चन। अब देखना ये है कि NTA इनमें से किन क्वेश्चनों पर क्या प्रतिक्रिया दिखाती है, और आपको अगर सारे के सारे इन क्वेश्चनों पर अगर आप ऑब्जेक्शन लगा देते हो, एक ऐसी बात आपको ज़रूर बता दिया जाए कि अगर ऑब्जेक्शन अगर लग गया तो ऐसा नहीं है कि जिस जिसने ऑब्जेक्शन लगवाया है सिर्फ उसी के नंबर इंक्रीज होंगे। वो दोस्तों ओवरऑल है, कोई इशू नहीं है, बिल्कुल भी किसी को दिक्कत नहीं आएगी। अगर ऑब्जेक्शन लगा दिया गया है तो उसके बाद आपकी कोई भी स्टूडेंट है सभी के लिए दोस्तों बराबर बराबर क्या होगा, मार्क्स मिले दिए जाएंगे या फिर आपको बोनस दिया जाएगा। ऐसा नहीं है कि अगर पांच बच्चों ने ऑब्जेक्शन लगाया तो सिर्फ उन्हीं के मार्क्स बढ़ के आएंगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और सुनने में आया कि NTA जो है ऐसा नहीं कर, करेगी, क्योंकि आपके जो ऑब्जेक्शन के क्वेश्चंस हैं दोस्तों उनमें हेराफेरी ज़रूर हो सकती है। अब देखना ये हुआ कि NTA इन क्वेश्चनों को लेकर क्या जवाब देती है और दोस्तों क्या इसका रिएक्शन रहता है। इसी के चलते दोस्तों आपको टाइम टू टाइम बता दिया जाएगा कि आपको BONUS MARKS कितने मिलने चाहिए और कितने मिलेंगे। इससे पहले दोस्तों आप अपने मार्क्स तैयार रखिए, कट ऑफ देखिए कितनी जा रही है, कट ऑफ की जो प्रीवियस वीडियो है वो यूट्यूब पर देखिए और कॉलेज की लिस्ट जो है वो भी मैंने यूट्यूब पर प्रोवाइड कर रखी है, आप वो भी देख सकते हैं। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।